Hello friends friends U P scholarship से एक नोटिस निकल करके सामने आ रहा है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। एंड साथ साथ वो स्टूडेंट जिनका कि वेरीफाई हो चुका है, पैसा नहीं आया, उन्होंने कंप्लेन किया है, कंप्लेन करने का पूरा प्रोसेस हमने आपको बता दिया है कि आर टी आई पे आप कैसे कर सकते हो, वन जीरो सेवन सिक्स पे कैसे कर सकते हो। एंड then complain के बाद जो है आपको चेक करना होता है कि आपके कंप्लेन का स्टेटस क्या है। ये सभी जो है इंफॉर्मेशन एज अ वीडियो आपको हमारे चैनल पर दे दिया गया है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो जाकर के उसे देख लीजिए। तो उसमें उन लोगों का जो रिप्लाई आ रहा है समाज कल्याण विभाग से वो क्या है उसके बारे में जानेंगे, और उसमें आप अब क्या कर सकते हैं इसके बारे में भी जानेंगे। और जो एक नोटिस आया हुआ है जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं इसके बारे में भी जानेंगे कि ये किसके लिए ये नोटिस है। सो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर दीजिए। यूपी scholarship से रिलेटेड हर छोटे से छोटे इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए जो है कीमती है वो हम आप तक पहुंचाते हैं। चलिए अभी आप मेरे पीछे देख लो, सूचना आया हुआ है। सूचना जैसे कि आप देख ही रहे हो, दो तारीख का ये सूचना है, आ, दो मई के में जो है डेट में ये निकाला गया है। ये स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे हैं कि क्या हमारे लिए है, तो नहीं, ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जिनको दोबारा मौका मिला था। पोर्टल जो है ओपन हुआ था अनुसूचित जाति एवं जनजाति के लिए, उनके लिए ये नोटिस है। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति <clears throat> दसमोत्तर छात्रवृत्ति योजना अंतर्गत आवेदन पत्रों को संशोधन करने हेतु शासन द्वारा पुनः पोर्टल खोला गया है। दसमोत्तर छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति के आवेदन पत्र का स्टेटस देखो, चार बजे की क्लास में भी बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि मैम पोर्टल कब से ओपन हो रहा है करेक्शन के लिए। तो देखिए आपके करेक्शन का पोर्टल जो है यहाँ तीन तारीख से स्टार्ट हो रहा है, दस मई तक है। ऑनलाइन जो है करेक्शन है, आप खुद से करेक्शन कर सकते हैं। अभी तक अगर आपको लग रहा है कि आपने कहीं पे कुछ मिस्टेक हुआ है या कुछ ऐसा प्रॉब्लम है, जैसे कि देख लो छात्र स्वयं देख ले, यदि किसी प्रकार का संदेहास्पद डाटा यानी सस्पेक्टेड डाटा प्रदर्शित कर रहा हो तो उस उक्त त्रुटि को छात्रों द्वारा ऑनलाइन दिनांक तीन मई से लेकर के दस मई के बीच में अवश्य संशोधन कर ले। मतलब कि मॉडिफिकेशन के लिए जो है आपको डेट दिया गया है। संशोधित आवेदन पत्रों को छात्र छात्रा द्वारा अपने संकाय विभाग से अग्रसारित कराकर निम्नलिखित अभिलेख के साथ तीन पांच से ग्यारह पांच तक अधिष्ठाता छात्र कल्याण कार्यालय कार्यालय में जमा कर दें। आपको जो है ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप करेक्शन करके छोड़ दोगे, जो करेक्शन आप करोगे उस करेक्शन का जो है आप कॉपी यानी हार्ड कॉपी डॉक्यूमेंट्स निकालोगे और जाकर के जो है समाज कल्याण विभाग में जमा करोगे, ठीक है। विभाग से अपने संकाय विभाग से अग्रसारित करा के, यानी कि आपके जो कॉलेज है वहां से अग्रसारित करा करके, ठीक है, निम्नलिखित अभिलेख के साथ दिनांक तीन पांच से ग्यारह पांच तक करेंगे। अब इसमें अभिलेख क्या क्या देना है, संशोधन आवेदन पत्र एक एप्लीकेशन देना होता है जो कि आप मॉडिफिकेशन के लिए कर रहे हो, स्टेटस की छाया प्रति, आपका जो करे स्टेटस है करंट स्टेटस उसका एक फोटोकॉपी एंड त्रुटि से संबंधित अभिलेख की छाया प्रति, और जो मिस्टेक हुआ है उससे रिलेटेड जो है एक फोटोकॉपी। जैसे मान लो कि आपने जो है ट्वेल्थ का मार्क्स गलत डाला है, ठीक, उसको आप करेक्शन करने जा रहे हो तो आप ट्वेल्थ के मार्क्स का जो ओरिजिनल आपका जो रियल है मार्क्स उसका एक फोटोकॉपी आपको यहाँ पे डालना पड़ेगा। ये तीन चीजें जो है आपको देनी पड़ेंगी, तब जाके आपका करेक्शन होगा। तो ये समाज कल्याण विभाग में देना पड़ेगा, लेकिन कॉलेज से साइन करवाने के बाद, अग्रसारित करवाने के बाद। तो ये पूरा प्रोसेस है करेक्शन करने का। ऐसा ना हो कि आपने फॉर्म फिल कर दिया, सब कुछ कर दिया, करेक्शन कर दिया है ऑनलाइन पोर्टल में और उसके बाद बाद में बोलोगे कि मैम हमारा तो हुआ ही नहीं। क्योंकि अगर सिर्फ ऑनलाइन करेक्शन करके छोड़ देते हो तो वो आपका आधा जो है करेक्शन माना जाएगा, वो पूरा कंप्लीट नहीं होगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई करेक्शन को लेकर के, जिन स्टूडेंट का जो है ये करेक्शन के लिए ओपन हुआ है। अब चलो बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट को जिनका कि वेरीफाई हुआ है लेकिन पैसा नहीं आया है, वैसे स्टूडेंट की बात करते हैं। उन्होंने कंप्लेन किया है, कंप्लेन करने पे उनके क्या क्या जवाब जो है आ रहे हैं, उस जवाब के बदले आप क्या कर सकते हैं। ये सबसे पहले तो इनका देखिए, इन्होंने कंप्लेन किया है और मैम ये रिप्लाई आया है, मैम क्या करूं अब आप बताओ मैम, मैं B Ed first year student हूं, मेरी फीस जमा होनी है, अभी scholarship आ जाती तो मैं अपनी फीस आगे की स्टडी जारी रख पाती। तो ये स्टूडेंट ने कहा है और इनका रिप्लाई जो आया है मैं आपको दिखा देती हूँ। रिप्लाई कोई पॉजिटिव नहीं है। यहाँ पे बस एक ही चीज ये लोग बोल दे रहे हैं कि जो भी छात्र छात्राएं, मतलब कि उनका जिनका डेटा उनको सही लग रहा है, सुनो ये लोग क्या बोल रहे हैं। ये लोग बोल रहे हैं कि जिनका डेटा इनको सही लग रहा है, ठीक है, मानो कि आप कंप्लेन कर रहे हो और उनको लग रहा है कि हाँ इन स्टूडेंट के साथ रियली में अन्याय हुआ है, तो वैसे स्टूडेंट्स का डेटा आगे बढ़ा रहे हैं, इसीलिए जो है कुछ ही स्टूडेंट का जो है पैसा आ रहा है। ये बात आप ध्यान से समझ लेना। जब बोल रहे हैं ना कि क्यों कुछ स्टूडेंट का पैसा सामने आ रहा है जो कंप्लेन कर रहे हैं, तो देखो यहाँ पे बोला गया है कि निदेशालय द्वारा छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति की धनराशि छात्र छात्राओं के खाते में डी बी टी के माध्यम से हस्तांतरित की जाती है।
अधोहस्ताक्षरी के स्तर से अब नियमानुसार कोई कार्रवाई किया जाना संभव नहीं है। लेकिन जो यहाँ पर यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो छात्रवृत्ति स्वीकृत है उनको जो है उनका आगे बढ़ाया जा रहा है जिनका डेटा सही है, और आगे इसके रिलेटेड कोई कार्रवाई नहीं की जा सकती है। कहने का मतलब है कि जिनका डेटा उनको लग रहा है सही है उनको आगे बढ़ा रहे हैं, और जिनका नहीं सही लग रहा है उनके लिए जो है अब कुछ नहीं किया जा सकता है। ये रिप्लाई, पहला रिप्लाई ये मैं आपको दिखा रही हूँ। ऐसे बहुत सारे रिप्लाई हैं जो हम अभी दिखा रहे हैं आपको। इनका इनको भी डायरेक्टली जो है ना ही बोल दिया गया है कि ये पूछ रहे हैं कि मैम इसका क्या मतलब है, तो इसका मतलब यही है जिला समाज कल्याण विभाग इन, इनको भी बोल दिया गया है कि इनके इनके में तो दो या तीन लाइन ही का दिया गया है। संदीप सिंह का नाम है, इनको बोल दिया गया कि आगे की कोई कार्रवाई, अन्य कोई कार्रवाई किया जाना संभव नहीं है, सभी कार्रवाई जो है नियमानुसार पूरी की जा चुकी है और अब आगे कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। मतलब डायरेक्टली ना बोल दिया गया है, मतलब उनको जो है वैसा कुछ नहीं दिखा है कि वो आगे बढ़ाए। यहाँ पे भी देखिए इनका भी कहना है कि मेरा जो है समाज कल्याण में, में कंप्लेन किया है, तो इसका इनका भी रिप्लाई जो है वैसा ही आया है। किसी का रिप्लाई जो है पॉजिटिव अभी मुझे नहीं देखने को मिल रहा है। ये गोरखपुर से हैं, इनका भी रिप्लाई जो है वैसा ही आया है। और अब यहाँ पर दिखाती हूँ मैं इनका, देखिए इनका क्या हुआ है कि इनका पैसा आ गया है, इनका अकाउंट में पैसा आ गया है, लेकिन इनका जो है सॉरी अकाउंट में पैसा नहीं आया है, इन्होंने जो है कंप्लेन किया है तो उधर से रिप्लाई आया है कि आपका जो है तीस हजार साठ रुपए भेज दिया गया है, लेकिन इन, इन इनका कहना है कि मैम हम मेरे अकाउंट में ही नहीं आया, तो अब मैं क्या करूं। इन्होंने वन जीरो सेवन सिक्स पर कंप्लेन भी किया है लेकिन इसका कुछ भी असर नहीं हो रहा है। तो ये स्टूडेंट है, इनका पैसा देखिए भेजा गया है, बोल रहा है कि तीस हजार, देखिए तीस हजार तीस हजार रुपया जो है इनका भेज दिया गया है, लेकिन इनके अकाउंट में जो है धनराशि नहीं पहुंची है। इनका कहना है कि अब मैं क्या करूं। ये फिरोजाबाद का है इनका। मैं आपको बता देती हूँ, आपका नाम देख लेती हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि मैं आप ही को बोल रही हूँ, है ना, तो वो ज़्यादा सही रहेगा। लेकिन फिर भी ये आप ही का होगा ही, नाम इसमें क्लियर नहीं पता चल रहा है, ठीक है। ऐसा अगर किसी स्टूडेंट के साथ हो रहा है कि आप कंप्लेन कर रहे हो तो उधर से आपको बोल दिया जा रहा है कि आपका पैसा जो है भेज दिया गया है, ठीक है, क्योंकि वहां पे जो सिस्टम में ये दिखा रहा है कि आपका पैसा चला गया है। देखो दो कारण हो सकते हैं, एक तो बीच में कोई आपका पैसा खा गया है, सिंपल वे में, एकदम ब्लंट वे में मैं आपको बता रही हूँ कि कोई पैसा खा गया है जो आपके अकाउंट में नहीं पहुंचा। एंड दूसरा ये हो सकता है कि अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, लेकिन इनसे जब हमने बात की, इनसे हमारी बात हुई है तो इनसे बात हुई है तो इनका ये कहना है कि बहुत दिनों से हो गया है। वन जीरो सेवन सिक्स पर इन्होंने कंप्लेन भी कर दिया, फिर भी जो है कुछ चीजें नहीं हो रही हैं। तो मैं आपका जो है पहला वाला जो मैं बता रही हूँ कि आपका पैसा कोई खा गया है, वैसा चांसेस बन रहा है, तो आप जो है दो चीज कर सकते हैं। सबसे पहला काम तो आपकी आपके नज़दीक में जो भी समाज कल्याण विभाग है, आपके नज़दीक में एक समाज कल्याण विभाग होगा ही, थोड़ा सा दूर भी होगा तो भी, क्योंकि तीस हजार की बात है, तो आप वहां पर जाएं और जा करके जो है एक रिटर्न कंप्लेन दे। कंप्लेन वो लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे ये भी मैं बता रही हूँ, लेकिन आपका काम है रिटर्न कंप्लेन दे, ठीक। एक काम वहां पे कर दीजिए। दूसरा काम कीजिए आर टी आई का। यहाँ आर टी आई वाला काम कर लोगे ना, फिर तो पैसा आपका रिटर्न आ ही जाना, थोड़ा सा टाइम लगेगा आर टी आई वाले में, लेकिन पैसा रिटर्न होगा। अब आर टी आई में क्या डालोगे, तो आर टी आई में आप ये डालोगे कि थर्टी थाउजेंड तीस हजार जो है समय, वो आप स्टेटस जो अभी आपको भेजा गया है ना, वो आप उसमें लगाओगे और बताओगे कि वहां से बोला जा रहा है कि तीस हजार जो है आपके अकाउंट में भेज दिया गया है, लेकिन मुझे मेरा पैसा नहीं मिला है, तो इसके बारे में जो है क्लियर करें। तो ये बात आप उसमें डाल दोगे और वो स्टेटस भी लगा दोगे, तो वहां पे सेंड करो। पंद्रह दिन दस दिन, मतलब मैं मैक्सिमम बता रही हूँ, इसमें आपको रिप्लाई मिल जाएगा और आपका क्लियरिटी भी होगा। अब आर टी आई में अप्लाई कैसे करना है, तो आर टी आई में अप्लाई करने के लिए जो है हमने एक वीडियो बना दिया है कि कैसे कर सकते हो, खुद से कर सकते हो तो कर लो, नहीं तो साइबर में जाके करवाओ, लेकिन बहुत ईजी प्रोसेस है, तो आप एक बार खुद से ट्राई करके देख ही लो। तो जिनका पैसा वहां से बोला जा रहा है कि भेज दिया गया है, वो एक बार ये चीज जरूर कीजिए, वरना पता चला कि आपके नाम का पैसा कोई और खा रहा है, ठीक है। अब scholarship से रिलेटेड और आप लोगों के बहुत सारे प्रॉब्लम्स है, मुझे पता है, तो जो भी प्रॉब्लम्स है आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। हम अपने चैनल के माध्यम से जो है वो दूर दूर तक पहुंचाएंगे, जिससे कि सुना जाए, आवाज़ सुनी जाएगी, तभी आपका जो है आने के चांसेस बनेंगे। मैं नहीं बोलूँगी कि आ ही जाएगा, लेकिन चांसेस तो बनेंगे, क्योंकि कुछ स्टूडेंट का आया है और अब इसी तरह से हमारा भी मनोबल बढ़ रहा है कि क्योंकि स्टूडेंट्स उधर से मैसेज करते हैं कि मैम आपकी वजह से हमें मिल गया, नाम हम ले लेते हैं, यहाँ पे बता देते हैं कि ऐसा स्टूडेंट के साथ हुआ है तो पैसा आ रहा है। ये चीज़ें बहुत बहुत बड़ी बात हो जाती है। सो, अगर आपके साथ कोई इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, नंबर आपको पता है, या फिर जो है आप इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। फिर मिलूंगी, till then have a nice.